नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 6 सितंबर 2022 मंगलवार का दिन है और भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष आज एकादशी तिथि है। आज जल झूलनी एकादशी है। नक्षत्र आज रहेगा पूर्वाषाढ़ा और अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। आज के सूर्य उदय सुबह छः बजकर चार मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहने वाली है आज के दिन धनु राशि पे और शाम आठ बजकर उनतालीस मिनट पे मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे, यानी कि आपके पंचम भाव पे रात्रि गोचर कर जाएंगे। आज के जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन होगा सुबह नौ बजकर दो मिनट से लेकर सुबह दस बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि के जातकों, आज ये छह कार्य होकर रहेंगे, क्योंकि आज के दिन काफ़ी उत्तम रहने वाला है। आज विशेष खुशखबरी प्राप्त होगी। करियर में लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। विद्यार्थियों के लिए भी आज प्रतियोगी परीक्षा में सफलता का श्रेष्ठ योग बन रहे हैं। कन्या राशि के जातकों, आज आपका साथ मिलेगा किसी बुजुर्ग व्यक्ति का और किसी महिला का भी साथ मिलेगा, जिससे आपको लाभ होगा। आज आपकी कई समस्याओं का निवारण होगा। कन्या राशि के जातकों, आज करियर में चल रही थी परेशानियां, जो बार बार आपको नौकरी जॉब परिवर्तन करने पड़ रहे थे, उससे राहत मिलेगी और आज स्टाफ के लोगों का सहयोग प्राप्त होगा। नौकरी को लेकर बेहद अच्छे कार्य होंगे। नौकरी में आज आपको खुशखबरी प्राप्त होगी। आज आपके किसी नज़दीकी रिश्तेदार का सहयोग प्राप्त होगा और अगर आपने कई तरह की जो प्लानिंग बना रखी थी वो प्लानिंग आज आपके लिए बेहतर होगी। आज आपके प्रयास आपके लिए सफलता के कारण बनेंगे। धन लाभ के योग बन रहे हैं। हालांकि किसी पर क्रोध मत करिएगा। आज आपको विवादों से दूरी बनाए रखना है। बेवजह उलझने से बचना होगा। कन्या राशि को आज धन संपत्ति का लाभ होगा। नए बिजनेस व्यापार का विस्तार कर सकते हैं। कोई नई प्लानिंग के साथ आप बिजनेस व्यापार में उतर सकते हैं। आज आपको एक यानी कि सही सहयोगी मिलते नजर आएंगे। कार्यक्षेत्र में आपको लाभ होगा और आज किसी नए दोस्त का सहयोग होगा। पुराने दोस्तों के भी सहयोगी की प्राप्ति होगी। साथ ही साथ आज गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त करेंगे। नए कार्य से जुड़ सकते हैं। आज आपके धन संपत्ति में बेहद लाभ होगा। उतार चढ़ाव जो बने हुए थे उससे राहत मिलेगी और आज विशेष सफलताएं प्राप्त होंगी। आज आपको बड़े अधिकारियों का सपोर्ट प्राप्त होगा। उच्च अधिकारी आज आपके कार्यक्षेत्र में आपकी मदद करेंगे। करियर में उपलब्धियां प्राप्त होंगी। कन्या राशि को पहला कार्य आज आपको प्रमोशन को लेकर, सैलरी में वृद्धि को लेकर मिलेगा, तो वहीं दूसरा कार्य आज बैंक से लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं।
यानी कि आज लोन वगैरह मंजूर होने से आपकी आर्थिक स्थिति और आपके वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। धन कार्यों में विशेष लाभ होगा, अच्छे कार्यों में उपलब्धियां प्राप्त होंगी, लगातार आमदनी बढ़ेगी, कुछ अच्छे कार्यों में आज आपको लाभ भी मिलेगा। आज आपको महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगी। खासकर बिजनेस व्यापार से अगर आप जुड़े हुए हैं तो आज आपको दिन दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त होगी। कन्या राशि को काफ़ी समय से मेहनत करके आप परेशान थे लेकिन सफलताएं नहीं मिल पा रही थी, तो आज आपकी सफलता कदम चूमती नजर आएगी। आज आपको किसी खास व्यक्ति से मुलाकात करने का मौका मिलेगा, प्रतिष्ठित व्यक्ति का आपके घर में आने जाने का मौका मिलेगा। कन्या राशि को आज आपके माता पिता के स्वास्थ्य में धीरे धीरे सुधार होगा। साथ ही साथ आज आपको अपने घर परिवार में कुछ महत्वपूर्ण यानी कि निर्णय और डिसीजन लेने पड़ सकते हैं। पुराने अगर कोई ज़मीन जायदाद का कोई विवाद चल रहा था तो उसमें राहत मिलती नजर आएगी। साथ ही साथ कुछ कोर्ट कचहरी के मामले अगर चल रहे थे तो वो भी प्रॉब्लम सॉल्व होते नजर आएंगे। साथ ही साथ आज कोई महत्वपूर्ण अनसुलझे मुद्दे भी सुलझेंगे और आज के दिन आपको बैंक से लिखा पढ़ी के मामले में भी राहत मिलेगी। साथ ही साथ कोई महत्वपूर्ण लोन वगैरह मंजूर होंगे। बिजनेस व्यापार में आपको तीसरा कार्य पूरा होगा कोई महत्वपूर्ण डील को लेकर, क्योंकि यह डील फाइनल होने से भी आपके कार्य क्षेत्र में लाभ होगा। आज आपकी आमदनी बढ़ेगी, आज आपको लॉटरी सट्टा से लाभ होगा, इनकम में वृद्धि होगी, जमीन प्रॉपर्टी का लाभ होगा। जमीन प्रॉपर्टी से जुड़े हैं पहले से अगर real estate real estate construction से जुड़े हुए हैं तो विशेष लाभ होगा। आज आपका मान सम्मान बढ़ेगा, रुतबा बढ़ेगा, कद बढ़ेगा, समाज में मान सम्मान और काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन काम आपको देखने को मिलेगा। लोग प्रशंसनीय काम करने के लिए आपको वाहवाही यानी वाहवाही भी कर सकते हैं। साथ ही साथ आज आपको अपने हुनर का प्रदर्शन करने का मौका मिलता नजर आएगा। आज आपको कन्या राशि को बेवजह किसी से उलझने से बचना होगा। किसी दूसरे के काम पर ध्यान ना दें, बल्कि अपने काम पर फोकस बनाए रखें तो ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त होगा। आज चौथा कार्य पूरा होगा, यानी आपके जीवन साथी से संतान को लेकर यानी कि जो कुछ समस्याएं थी, परेशानियां थी वो दूर होंगी और जीवन साथी से आज आपको सहयोग की प्राप्ति होगी और आपके कार्यों में आज उनका मदद होगा, जिससे आपको धन लाभ की प्राप्ति होगी। नए कार्य हो सकते, कुछ महत्वपूर्ण निर्णय और डिसीजन लेंगे। घर में शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यक्रम हो सकते हैं और आज कथा वार्ता हो सकती है। धर्म कर्म के नाम पर आप लोगों की मदद कर सकते हैं, जो आज के लिए काफ़ी विशेष रहेगा। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा, अच्छे कार्यों में उपलब्धियां प्राप्त होंगी। जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। जीवन साथी से आपके जो यानी कि मतभेद थे अभी तक चल रहे थे, वो दूरियां थी वो मिटेंगी, नज़दीकियां बढ़ेंगी। आपस में मिल बैठ के कुछ महत्वपूर्ण बातें करेंगे जो जो आपके लिए काफ़ी विशेष रहने वाला है। आज कन्या राशि को आज यात्राओं के योग बन रहे हैं, यात्रा हो सकती है। आज आपको शिक्षा में, प्रेम जीवन में और संतान को लेकर बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी, क्योंकि आज चंद्रमा शाम को यानी गोचर करेंगे। हालांकि आज दिन में तो आपके चतुर्थ भाव पे रहेंगे, तो धन संपत्ति का लाभ होगा, जमीन प्रॉपर्टी में इजाफा होगा, गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। लेकिन फिर भी आपको शाम को भी कई महत्वपूर्ण यानी कि योजनाओं का लाभ मिलेगा, अच्छे कार्यों में यानी कि लाभ मिलेगा, कुछ नए निर्णय नए डिसीजन लेने में सक्षम रहेंगे।
कन्या राशि को प्रेम जीवन में भी आपको खुशियाँ प्राप्त होंगी, एक दूसरे का सपोर्ट प्राप्त होगा, सहयोग प्राप्त होगा और अभी तक जो अनबन थी, जो दूरियाँ थी वो मिटेंगी। शिक्षा में आपको सुधार होगा, शिक्षा में बड़ी उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी, कंपटीशन वगैरह में भाग लेने का मौका मिलेगा, महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगी, अच्छे कार्यों में लाभ होगा। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें भी आज आपको उनमें भी लाभ होगा, अच्छे कार्यों में उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी। निश्चित तौर पर आज का दिन काफ़ी विशेष रहने वाला है। कई कार्य आज आसानी से पूरे होंगे। निश्चित तौर पर आज के दिन काफ़ी विशेष रहने वाला है। धन संपत्ति से जुड़ा मामला आपका हल होगा और विशेष कार्य पूरे होंगे। कुछ महत्वपूर्ण कार्य जो काफ़ी समय से आपके नहीं बन पा रहे थे वो कार्य आसानी से पूरे होंगे। कुछ महत्वपूर्ण निर्णय और डिसीजन ले सकते हैं। स्वास्थ्य भी बेहतर होगा। स्वास्थ्य को लेकर जो चिंताएं थी, जो परेशानियां थी, तो वो स्वास्थ्य में अब बेहतर लाभ होगा और अच्छे उत्तम सेहत का लाभ ले पाएंगे। हालांकि आज घूमने फिरने के शौकीन रहेंगे, धार्मिक स्थल पर जा सकते हैं। प्रेम जीवन में यानी खुशियाँ रहेंगे, कुछ गिफ्ट वगैरह दे सकते हैं, उपहार या बर्थडे पार्टी में शामिल हो सकते हैं। आज एंजॉय करेंगे, मौज मस्ती करेंगे, गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त करेंगे और आज विद फैमिली कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं। और आज के दिन आप कुछ यानी कि अच्छे लाभ, हालांकि आज के दिन यानी कहा जाए तो एकादशी तिथि है, तो आज आपको भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना करना है। भगवान श्री कृष्ण की पूजा आराधना करें। आज गरीबों को, आम निर्धनों को, ज़रूरतमंद लोगों को दान करें। चावल का सेवन आज भूल कर भी ना करें। और आज के दिन आप यानी कि भगवान बजरंग बली की भी आप, भी आप पूजा पाठ करें और कुछ विशेष यानी कि उन्हें अर्पित करें, जैसे कि लड्डू वगैरह, तो इससे लाभ होगा। तो कन्या राशि को आज के दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। छह कार्य यानी कि पांचवा कार्य आपको प्रेम जीवन में यानी कि पूरा होगा और छठा कार्य आपको कंपटीशन वगैरह में शिक्षा के क्षेत्र में दाखिला लेने के लिए पूरा होगा। यानी कि आज आपके छः कार्य पूरे होंगे, शिक्षा के क्षेत्र में आपको लाभ होगा। तो आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर नीला और भाग साथ निवार आपका तकरीबन यानी कि नाइन्टी परसेंट। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसे शेयर कर दीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय शनिदेव।